अगर आपके पास Pen Tablet नहीं है तब भी क्या आप इस तरह से पढ़ा सकते हैं? आज का ये वीडियो आप जैसे ही एक टीचर द्वारा रिक्वेस्ट किया गया था जो जानना चाहते थे कि पेपर और पेन की हेल्प से पढ़ाते हुए बैकग्राउंड रिमूव करके टीचिंग वीडियोस बनाए जा सकते हैं क्या। ऐसे बहुत सारे टीचर्स हैं जिनके पास Pen Tablet, डिजिटल बोर्ड नहीं है और वो व्हाइट बोर्ड या पेन पेपर से ही पढ़ाते हैं। तो ये वीडियो उन्हीं टीचर्स के लिए है। हेलो एजुकेटर्स, मेरा नाम Nidhi है और आज के इस वीडियो में हम स्टूडेंट्स को पढ़ाने का एक और तरीका सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे इस तरह से पढ़ाया जा सकता है। इस तरह के टीचिंग सेटअप के लिए आपको यूज़ करना होगा obs studio को। अब यहाँ पर आप सोर्सेज में दो चीज़ें सबसे पहले ऐड करेंगे, डिस्प्ले कैप्चर जिससे आप अपनी पूरी स्क्रीन को रिकॉर्ड करेंगे। दूसरी चीज़ है ऑडियो इनपुट कैप्चर जो है आपका माइक, जिससे आप जो भी नरेशन देंगे वो यहाँ पर रिकॉर्ड होगा। अब इसके अलावा आपको दो वीडियो कैप्चर डिवाइस यहाँ पर ऐड करना है। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं, एक कैमरा ये है, एक कैमरा ये है। ये जो कैमरा है ये रिकॉर्ड करेगा मेरे फेस को और ये जो दूसरा कैमरा है ये रिकॉर्ड करेगा इस पेपर को। जो भी मैं यहाँ पर लिखकर एक्सप्लेन करूँगी वो सारी चीज़ें यहाँ पर रिकॉर्ड होंगी। अब इन दोनों कैमरास को मैंने किस तरह से यहाँ पर कनेक्ट किया है, इस कैमरे में मैंने यूज़ की है एक एप्लीकेशन जो है एलिगेटो वर्चुअल कैमरा, जिसे हम एपॉक कैम के नाम से जानते हैं। और आप चाहें तो यहाँ पर Iriun वेब कैम या फिर ड्रॉइड कैम भी यूज़ कर सकते हैं। और जो दूसरा कैमरा है इसमें मैंने वायर्ड कनेक्शन लिया है और डायरेक्टली जो मेरा फ़ोन का कैमरा है उसी को मैं as a video capture device यहाँ पर यूज़ करने वाली हूँ। तो अब मैं आपको ये सारी चीज़ें ऐड करके बता रही हूँ। तो अब हम यहाँ क्या कर रहे हैं, वीडियो कैप्चर डिवाइस ऐड करेंगे। पहला वीडियो कैप्चर डिवाइस हम ऐड करेंगे ये वाला जो कैमरा जो फेस को रिकॉर्ड कर रहा है, और फिर जो मेरा बैकग्राउंड है इसको हम यहाँ से रिमूव कर देंगे। तो यहाँ मैंने Nidhi's फ़ोन इसको हमने सिलेक्ट कर लिया। अब जो एडिशनल पार्ट है इसको हमें क्रॉप करना है। अब जाना है हमें फिल्टर्स में और यहाँ अफेक्ट फिल्टर्स में क्रोमा की वाला जो ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करके अप्लाई कर देना है। अब दूसरी चीज़ हमें यहाँ पर क्या ऐड करना है, we have to add second camera जो इस पेपर को रिकॉर्ड करेगा। तो फिर से हम जाएंगे सोर्सेज में, ऐड पर क्लिक करेंगे और वीडियो कैप्चर डिवाइस यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना है और यहाँ हम सिलेक्ट करेंगे एपॉक कैम जो कि एलिगेटो वर्चुअल कैमरा के नाम से यहाँ पर सेव्ड है। अब क्या करना है, थोड़ा सा इस पेपर को हमें एडजस्ट करना है जिससे कि ये पूरे स्क्रीन पर विजिबल हो। उसके बाद थोड़ा सा इसको इस तरह से स्ट्रेच कर देना है। अब देखिए जो मेरा फेस है वो यहाँ पर अब विजिबल नहीं है, वो पीछे हो गया है। तो ये जो वीडियो कैप्चर डिवाइस 2 है इसको हम नीचे लेकर जाएंगे ड्रॉप डाउन एरो की हेल्प से, जिससे कि जो मेरा फेस रिकॉर्ड हो रहा है जिस कैमरे से वो चीज़ ऊपर दिखे। तो अब हमने मोर और लेस सभी तरह की सेटिंग्स कर ली हैं। अब मैं आपको लिखकर बताती हूँ कि जो भी मैं यहाँ पर लिख रही हूँ वो चीज़ आपके स्क्रीन पर विजिबल होगी। ठीक है, I am writing with sketch pen. यहाँ पर अगर आप नॉर्मल पेन से लिखेंगे तो वो बहुत छोटा-छोटा दिखेगा। अच्छा, मैं पेन से लिख के बता रही हूँ आपको।
कुछ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड का लैग आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर। तो अगर आप स्क्रीन पर देखकर लिखेंगे तो हो सकता है थोड़ा आपको कंफ्यूजन हो, तो जब आप लिखें तो फिर आप पेपर पर ही देखकर लिखें, उससे आपको डिफ़िकल्टी नहीं होगी। और पेन पर मैंने आपको दिखा दिया किस तरह से दिख रहा है। ऑल्दो आप थोड़ा जेल पेन या कोई थिक पेन लेंगे तो वो भी प्रॉपरली विजिबल होगा, बट आई वुड सजेस्ट कि आप यहाँ पर स्केच पेन को ही प्रेफर करें। और लाइट कलर्स मत यूज़ करिए, थोड़े से जो डार्क शेड्स हैं वही यूज़ करिए, जैसे कि ब्लू कलर हो गया, वॉयलेट कलर हो गया, ब्लैक कलर हो गया, इस तरह के कलर्स आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक सेटअप आप रिक्रिएट कर सकते हैं। आप थोड़ा आपको देखिए जब आप करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कहाँ लिखना, कैसे लिखना है। अगर मैं इधर लिख रही हूँ लेफ्ट साइड में तो वो चीज़ छुप जाएगी, तो हमें थोड़ा सा राइट साइड में ही चीज़ों को लिखना है जिससे कि ये पूरी चीज़ें प्रॉपरली विजिबल हो। और थोड़ा बहुत लाइटिंग का ध्यान आपको रखना है पेपर के ऊपर भी, ना सिर्फ आपके फेस पर, आपके पेपर पर भी लाइटिंग हो तभी ये चीज़ प्रॉपरली यहाँ पर स्क्रीन पर विजिबल होगी। तो अभी जैसा आप देख सकते हैं जो लाइटिंग है, पीछे मेरी green screen है जिसे हमने एलिमिनेट कर दिया, लेकिन उसके लिए भी मैंने दो लाइट्स यूज़ की हैं जो green screen पर फोकस कर रही हैं। एक लाइट मैंने अपने सामने प्लेस किया है, थोड़ा सा इंक्लाइन किया है उसे राइट डायरेक्शन में, जो सिर्फ मेरे फेस पर फोकस कर रही है। आप यहाँ पर रिंग लाइट यूज़ कर सकते हैं, सॉफ्ट बॉक्स यूज़ कर सकते हैं, या फिर Umbrella Diffuser भी यूज़ कर सकते हैं, तो वो आपके फेस पर लाइट देगा। और इसके अलावा ये लाइट क्योंकि काफ़ी बड़ी है तो ये यही लाइट मैं यूज़ कर रही हूँ इस पेपर के लिए भी, लेकिन अगर आपको रिक्वायर्ड हो तो आप पेपर के लिए एक सेपरेट लाइट भी यूज़ कर सकते हैं। बस इस चीज़ का ध्यान दें कि वो लाइट सोर्स आपके कैमरे के ऊपर ना हो, नहीं तो इस कैमरे का पूरा शेडो आपके पेपर पर आएगा। तो अगर आप पेपर के लिए कोई लाइट सोर्स यूज़ कर रहे हैं तो उसे आप इंक्लाइन करेंगे इस एंगल पर, जैसे यहाँ पेपर है तो आप इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में थोड़ा सा लाइट यहाँ पर आ सकता है जो सिर्फ पेपर पर फोकस करे। पीछे से नहीं लाइट देना है, ऊपर से नहीं देना है, सामने से आप लाइट देंगे पेपर पर। तो नॉर्मल रूम ट्यूब लाइट है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं, या इसके अलावा और कोई ऑप्शन हो, छोटा सा बल्ब या कोई लैम्प वगैरह आप यूज़ कर सकते हैं, तो जिससे कि पूरा जो सेटअप है वो प्रॉपरली विजिबल होगा। तो ये एक तरीका है जिससे आप इस तरह के टीचिंग वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब आपको देखना कहाँ है जब आप इस तरह से वीडियो को रिकॉर्ड करें, तो अभी क्योंकि मैं उस कैमरे से वीडियो को रिकॉर्ड कर रही हूँ तो मैं वहाँ देख रही हूँ। जब मैं यहाँ पर टीचिंग करूँगी तो ये जो कैमरा है जो मेरे फेस को रिकॉर्ड कर रहा है, मैं इसके लेंस में देखूँगी, और इसका जो बैक फेसिंग कैमरा है मैं उसी को यूज़ करूँगी वीडियोज़ को रिकॉर्ड करने के लिए। तो आई होप इससे आपको एक आइडिया लग गया होगा कि अगर आपके पास Pen Tablet नहीं भी है और आप इस तरह से टीचिंग वीडियोस बनाना चाहते हैं जिसमें जो आपका वीडियो का बैकग्राउंड है वो पूरी तरीके से रिमूव हो गया हो, तो ये पूरा सेटअप आप देख सकते हैं और इस तरीके से आप वीडियोस को रिक्रिएट करने की कोशिश कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।